Gyara gyara के एपिसोड सिक्स में स्वागत है आप सभी का। इसके बाद आने वाले सारे एपिसोड बहुत ज्यादा अमेजिंग होने वाले हैं, बहुत ज्यादा इसमें सस्पेंस होने वाला है, तो आप प्लीज बने रहिए मेरे साथ और मुझे देखते रहिए। तो इस एपिसोड की आइए स्टार्टिंग करते हैं। अब होता यह है, दिखाया जाता है उसी बच्चे को जो कि खून कर रहा है औरतों का, और वो क्यों इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट है इसकी कहानी बताई जा रही है। क्योंकि उसकी एक माँ थी जिसको सजना संवरना बहुत ज्यादा पसंद था, पर अगर उससे कुछ भी गलती हो जाती थी तो उसकी माँ उसको लाल चुन्नी से बांध देती थी और उसके हाथ पांव बांध के वो वहां से भाग जाती थी। इस वजह से ये जो आदमी है कुछ ज्यादा फ्रस्ट्रेट रहता था। अब आ जाती है तारीख चौदह नवंबर दो हज़ार सोलह की, जहां पे वमीका जो है पहुंचती है उस हॉस्पिटल में, गेट खोलती है, गन तानती है, पर उस वार्ड में कोई भी नहीं रहता है। इधर दिखाया जाता है पास की कहानी, जहां पे जो शौर्य है वो पहुंच जाते हैं उस लड़के के पास और देखते हैं वहां ब्रह्मदत्त चंदोला आ जाता है एंड उस पे वो वार करने लग जाते हैं। एंड तभी कहानी फिर से शिफ्ट हो जाती है वमिका पे। वमिका जब आगे जाती है तो देखती है वहां पे एक लड़का सोया हुआ है एंड जैसे ही वो उसके पास जाती है वो आंख खोलता है एंड गले से दबा लेता है वमिका को। अब वमिका उसको मारने की कोशिश करती है, मारने की कोशिश करती है। कहानी फिर से पास्ट में चल रही होती है जहां पे ब्रह्मदत्त चंदोला को जब शौर्य मार रहे होते हैं तभी वहां पे उनका लड़का आ जाता है और उनका लड़का उनको मार के भागने लग जाता है, जिस वजह से उसके पीछे शौर्य पड़ जाते हैं। अब दिखाया जाता है यहाँ पे वमिका को, वमिका की गर्दन पे वो एक कॉर्ड लगा के बहुत जोर से गला घोट रहा होता है एंड तभी वमिका एक जग उठाती है, उसको वार कर देती है। एंड फिर वहां पे आ जाते हैं युग आर्या और बलवंत, जहां पे उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। अब होता यह है, दिखाया जाता है युग आर्या जो है वो इसकी कहानी बताते हैं कि मुझे शॉप वाले से इसकी पूरी कहानी पता चल गई है और ब्रह्मदत्त जो है वो बिल्कुल भी गुनहगार नहीं है और ये जो खून किया है नया दो हज़ार सोलह वाला वो जरूर ब्रह्मदत्त ने किया है, लेकिन बाकी के सारे खून जो है इसी ने किया है। ये जब छोटा था तो इसकी माँ एक प्लाजा में काम करती थी और जब ये शैतानी करता था इसको बांध के चली जाती थी। लेकिन एक दिन ब्रह्मदत्त ने इसकी माँ पे बहुत ज्यादा चिल्लाया, हाथ उठाया, जिस वजह से इसकी माँ घर छोड़ के चले गई। एंड फिर ब्रह्मदत्त इसको ले जाता था अपने बस डिपो और उसको वहीं रखता था ताकि ये शैतानी ना करे। ये फ्रस्ट्रेटेड रहता था और किसी को भी हाथ उठा देता था, किसी को भी मार देता था, इस वजह से साथ में ही ये खुद को रखता था। एंड फिर होता यह है, युग बोलता है कि इसकी कहानी बहुत खतरनाक है और ये जब बड़ा हो गया तब इसको हर लेडीज से प्रॉब्लम होने लगी। जो लेडीजें श्रृंगार करती थी, अट्रैक्टिव दिखती थी, उसको ये मार देता था और इसका बाप भी इसे कुछ नहीं बोलता था क्योंकि ये एक नंबर का बिगड़ा हुआ औलाद था। तभी दिखाया जाता है ब्रह्मदत्त जो है अपने बेटे को बचाने के लिए दूसरे पुलिस वालों को सरेंडर कर देता है ताकि मेरा बेटा जो है वो बच जाए। ये लोग परेशान हो जाते हैं कि भाई सारा इन्वेस्टिगेशन हमने किया और माल कोई और ले जाए और असली खूनी तो पकड़ा ही नहीं गया, वो तो यहाँ पे बिस्तर में पड़ा है। अब होता यह है, वमिका बोलती है कि कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर इसकी कोर्ट में पेशी हो गई और जज साहब ने एक बार इसको सजा सुना दी तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। एंड फिर ये लोग लग जाते हैं जोर शोर से केस को सॉल्व करने में। अब ये लोग सोचते हैं कि हमें ब्रह्मदत्त से बात करनी चाहिए। वमिका की टीम जो है वो पहुंचती है दूसरे पुलिस स्टेशन और कहती है हमें ब्रह्मदत्त से मिलने दो, पर पुलिस वाला बोलता है कि देखो सब कुछ हो चुका है और अब बीच में टांग मत अड़ाओ। लेकिन वहां वमिका आ जाती है और युग को बोलती है जाओ जाके पूछो। एंड फिर युग जाता है ब्रह्मदत्त के पास और उसे कहता है कि देख तेरे बेटे ने क्या क्या किया है, नौ के नौ खून किए हैं और तेरा बेटा कोई शरीफ नहीं है, जो वो बेड पे पड़ा है ना वो उसकी गलती है। एंड फिर ब्रह्मदत्त कहानी बताने लग जाता है कि सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक इंस्पेक्टर ने टांग अड़ा दी जिसका नाम था शौर्य अंतवाल। एंड फिर वो शौर्य अंतवाल की कहानी बताने लग जाता है कि शौर्य अंतवाल उस दिन मेरे बेटे के पीछे पड़ गया था एंड उसने मेरे बेटे को बहुत मारा बहुत मारा, और जब मैं अपने बेटे को बचाने की कोशिश की तब उसने मुझे भी मारा और साथ साथ जब वो मेरे बेटे को मार रहा था तब मेरा बेटा घाटी से गिर गया। एंड फिर शौर्य अंतवाल ने उसका हाथ पकड़ तो लिया था पर शौर्य अंतवाल ने उसका हाथ ही छोड़ दिया। एंड then उसकी ये हालत हो गई कि उसका जो कमर है वो टूट गई एंड इसके बाद वो कभी चल नहीं पाया। मेरे पास शौर्य अंतवाल आया था गुनाह कबूल करवाने के लिए, लेकिन मैं खुद ही नहीं गया और उसको बोला कि तुमने अपना बदला ले तो लिया, गर्लफ्रेंड को इसने मारा था ना, अब देखो मेरे बेटे की तुमने क्या हालत बना दी, तो एक काम करो अब तुम मुझे छोड़ दो और इसलिए यहां से चले जाओ। एंड फिर इस वजह से ये जो केस था हमेशा के लिए अनसॉल्व्ड रह गया। अब होता यह है ब्रह्मदत्त जो है कहता नहीं है कुछ भी और अपना गुनाह भी कबूल नहीं करता है कि भाई दो हज़ार सोलह वाला खून तो मैंने किया है, लेकिन जो बाकी के खून है वो मेरे बेटे ने किया है, ऐसा वो बिल्कुल नहीं बोलता है। और ब्रह्मदत्त अपने आप को गुनहगार मान लेता है ताकि उसका बेटा जो है वो बच जाए। लेकिन अब ये लोग परेशान हो जाते हैं कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है, क्योंकि दो हज़ार सोलह वाला जो खून हुआ है उससे ब्रह्मदत्त का कोई कनेक्शन तो है, क्योंकि वो लड़की जो है ब्रह्मदत्त को ब्लैकमेल कर रही थी और वो कुछ ना कुछ जानती थी। फिर ये लोग उसके घर जाते हैं एंड पता लगाने की कोशिश करते हैं। जब ये लोग उसके घर पहुंचते हैं तो देखते हैं सारा सामान जो है वो नया का नया पड़ा है। एंड फिर ये सोचते हैं कि इसके पास इतना पैसा कहां से आया, क्योंकि ये तो बस एक कंडक्टर थी ना। एंड then होता यह है किसी से पता लगाने पे पता चलता है कि इसका एक और गांव है जहां पे इसकी एक छोटी बहन रहती है। जब ये लोग उसके गांव पहुंचते हैं तो वहां पे इन्हें कुछ सबूत मिलते हैं जो कि इसने बैग में छुपाए थे। अब पुलिस वाले जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बैठाते हैं और आई जी बोलता है कि देखो हमने जो है ब्रह्मदत्त को पकड़ लिया है एंड जो छब्बीस साल पुराना केस है मेरी काबिल टीम ने सही किया है, लेकिन वमिका का नाम उसमें कहीं भी नहीं आता है। तभी वहां पे वमिका आ जाती है और कहती है कि जो ब्रह्मदत्त है वो असली कातिल नहीं है। एंड फिर आई जी बुलाता है उसको स्टेज पे एंड फिर वो कहता है कि ठीक है अब जो आगे की कहानी है वो बताएंगी वमिका। अब वमिका जो है वो कहती है कि ब्रह्मदत्त कातिल नहीं है, कातिल तो उसका बेटा है, खूब सारे मर्डर कर चुका है। जो लास्ट सस्पेक्ट थी पलक, उसके हेयर पिन से हमें कुछ डी एन ए मिले हैं, क्योंकि उसने अपने हेयर पिन से खूनी पे वार किया था और वो हेयर पिन रख लिया था कंडक्टर ने जिसको मारा था ब्रह्मदत्त ने, जिस वजह से वो उसको ब्लैकमेल करती थी एंड फिर इसीलिए वो दो हज़ार सोलह में मारी गई उसी पैटर्न से जिस पैटर्न से इसके बेटे ने क्राइम किया था। और इस वजह से ये जो है वो पकड़ा गया। एंड फिर होता यह है ये लोग केस सॉल्व कर देते हैं एंड फिर सारे लोग इन्हें शाबाशी भी देते हैं। अब दिखाया जाता है कि वो जो लड़का है उसको हिरासत में ले लिया जाता है एंड ब्रह्मदत्त को भी हिरासत में ले लिया जाता है। तभी न्यूज पे खबर आती है, तब दिखाया जाता है वमिका जो है वो जाती है शौर्य के पापा के पास और वो कहती कि क्या लगता है शौर्य कभी वापस आएगा? और वो कहता है कि देखो मेरे को नहीं लगता मेरा बेटा जो है वो कभी कहीं गया था, क्योंकि वो मेरे साथ ही रहता है और हमेशा मुझे उसकी याद आती है। अब दिखाया जाता है युग आर्या जो है वो मिलने जाता है पलक की मम्मी से और उससे पूछते हैं कि क्या शौर्य अंतवाल यहाँ आते थे? एंड फिर उसकी मम्मी सारी कहानी बताती है और कहती है कि शौर्य बहुत अच्छा बच्चा था और वो अपने आप को कोसता था पलक की मौत के लिए। एंड तभी दिखाया जाता है शौर्य को, शौर्य सोया रहता है एंड फिर ग्यारह ग्यारह पी एम हो जाते हैं। फिर फोन आता है युग आर्या का। युग आर्या बोलते हैं कि हमने कातिल को पकड़ लिया है और उसको कड़ी से कड़ी सजा हुई है, तो आप अब चिंता मत कीजिए। और उस समय डी एन ए वाली टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं थी, इस वजह से आप कुछ नहीं कर सकते थे और अब आप अपना पास्ट भी चेंज नहीं कर सकते हो। इस वजह से अब दिखाया जाता है हमारे शौर्य जो है वो जाते हैं मूवी थिएटर, अकेले रोते हैं मूवी देख के और अपनी गर्लफ्रेंड को याद करते हैं। इधर दिखाया जाता है वमिका जो है लैब में आती है और मिले हुए कंकालों की जांच करने से पता चलता है कि ये बॉडी शौर्य की नहीं है। डॉक्टर बोलती है कि देखो वमिका, तुम्हें अब मूव ऑन करना पड़ेगा, पंद्रह साल हो गए लेकिन अभी तक वो आया नहीं और मुझे नहीं लगता वो अब आएगा, तो तुम्हें मूव ऑन कर जाना चाहिए। अब दिखाया जाता है युग आर्या को। युग आर्या जो है वो आता है वमिका के पास और कहता है कि मैडम सारे लोग वहां पार्टी कर रहे हैं, जश्न मनाया जा रहा है, आप क्यों नहीं है यहाँ पे? एंड फिर वो कहती है कि कोई बात नहीं, मेरा मन नहीं कर रहा। जो निशान उसके गले पे था क्योंकि ब्रह्मदत्त के बेटे ने उनका गला चोक कर दिया था, जिस वजह से युग आर्या जब हाथ लगाते हैं तब इनके दिल में कोई फीलिंग जाग जाती है। एंड फिर होश आता है वमिका को और बोलती है कि कोई बात नहीं, मेरी ही गलती थी। एंड इसके बाद कहानी आ जाती है फ्लैशबैक में जब युग आर्या जो है वो छोटे थे। दिखाया जाता है युग आर्या के एक भाई थे जो कि खुदकुशी कर लिए थे। एंड ये जो एपिसोड है यहीं खत्म हो जाता है। इस एपिसोड में सस्पेंस पे सस्पेंस क्रिएट हो रहा है, क्या पता अब जो युग आर्या के भाई है वो वाला केस सॉल्व करे, क्योंकि युग आर्या अपने भाई से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। तो चलो दिखाया जाएगा ये तो नेक्स्ट एपिसोड में। नेक्स्ट एपिसोड के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक और और अगर वेब सीरीज अच्छी लग रही है तो कमेंट करके बताइए। और प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, क्लिक कीजिए, एंजॉय कीजिए।